Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब लोग? आज की क्लास में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट से english के वर्ड्स जिनके बिना आप अंग्रेजी बोलने का सोच भी नहीं सकते। जी हाँ, अगर आप शुरुआत से अंग्रेजी बोलना सीख रहे हैं तो आपके लिए इन वर्ड्स को जानना बेहद जरूरी है, क्योंकि ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो रोज आप अपनी डेली लाइफ में इस्तेमाल करके अपनी english को इम्प्रूव कर सकते हो। तो चलिए फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि आप लोग बाद में भूल जाते हो। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लो, और सब्सक्राइब के बगल में एक घंटी बनी हुई होती है, साथ में उसे भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं।
सबसे पहले लिखा है जे यू एम पी, इसे हम पढ़ते हैं जंप। क्या पढ़ते हैं? जंप पढ़ते हैं। जंप का मतलब होता है कूदना। जैसे आपने देखा हो ना, बच्चे लोग कूदते रहते हैं तो वो क्या करते हैं? जंप करते हैं, ठीक है। फिर है C L I M B, इसे हम पढ़ते हैं क्लाइम। क्या पढ़ते हैं? क्लाइम पढ़ते हैं। क्लाइम का मतलब होता है चढ़ना। जैसे लोग पहाड़ों पे चढ़ते हैं तो उसे क्या कहते हैं? उसे क्लाइम करना यानी चढ़ना कहते हैं। फिर है S M I L E, इसे हम पढ़ते हैं स्माइल। क्या पढ़ते हैं? स्माइल पढ़ते हैं। और स्माइल का मतलब होता है मुस्कुराना। स्माइल यानी मुस्कुराना। फिर है L A you ji H, इसे हम पढ़ते हैं लाफ। क्या पढ़ते हैं? लाफ पढ़ते हैं। और लाफ का मतलब होता है हंसना। लाफ का मतलब हंसना होता है। स्माइल का मतलब होता है मुस्कुराना और लाफ का यानी हंसना, ज़ोर ज़ोर से हंसने को लाफ बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ई ए टी, इसे हम पढ़ते हैं ईट। क्या पढ़ते हैं? ईट पढ़ते हैं। ईट का मतलब होता है खाना। फिर है डी आर आई एन के, इसे हम पढ़ते हैं ड्रिंक। क्या पढ़ते हैं? ड्रिंक पढ़ते हैं। ड्रिंक का मतलब होता है पीना। ईट यानी खाना, कुछ खाना। जब हम कुछ खाते हैं उसे ईट बोलते हैं, और ड्रिंक कुछ पीते हैं तो उसे ड्रिंक बोलते हैं, ठीक है, डी आर आई एन के। फिर है टी ए के ई, इसे हम पढ़ते हैं टेक। क्या पढ़ते हैं? टेक पढ़ते हैं। टेक का मतलब होता है लेना। जी आई वी ई, इसे हम पढ़ते हैं गिव। क्या पढ़ते हैं? गिव पढ़ते हैं। गिव का मतलब होता है देना। टेक यानी लेना और गिव यानी देना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है एस ए वाई, इसे हम पढ़ते हैं से। क्या पढ़ते हैं? से पढ़ते हैं। से का मतलब होता है कहना। से यानी कहना। जैसे कहते हैं ना कि कुछ कहो, से समथिंग, इस तरीके से। फिर है टी ई डबल एल, इसे हम पढ़ते हैं टेल। क्या पढ़ते हैं? टेल पढ़ते हैं। टेल का मतलब होता है बताना। टेल यानी बताना। कहने को क्या कहते हैं? से, और बताने को टेल कहते हैं।
फिर है एस डबल ई, इसे हम पढ़ते हैं सी। क्या पढ़ते हैं? सी पढ़ते हैं। सी का मतलब होता है देखना, सी यानी देखना। फिर है एस ई एन डी, इसे हम पढ़ते हैं सेंड। क्या पढ़ते हैं? सेंड पढ़ते हैं। सेंड यानी भेजना, सेंड यानी भेजना। जैसे मैसेज सेंड करना को कहते हैं ना, तो मैसेज भेजना, इसी तरीके से सेंड यानी भेजना। नेक्स्ट है एस आई एन जी, इसे हम पढ़ते हैं सिंग। क्या पढ़ते हैं? सिंग पढ़ते हैं। सिंग यानी गाना। फिर है डी ए एन सी ई, इसे हम पढ़ते हैं डांस। क्या पढ़ते हैं? डांस पढ़ते हैं। डांस यानी नृत्य, ठीक है। फिर है सी आर वाई, इसे पढ़ते हैं क्राई। क्या पढ़ते हैं? क्राई पढ़ते हैं। क्राई का मतलब होता है रोना, क्राई यानी रोना। फिर है टी ओ you C H, इसे हम पढ़ते हैं टच। क्या पढ़ते हैं? टच पढ़ते हैं। टच का मतलब होता है छूना। टच का मतलब क्या होता है? छूना होता है। क्लियर है? नेक्स्ट वर्ड है सी ओ एम ई, इसे हम पढ़ते हैं कम। क्या पढ़ते हैं? कम पढ़ते हैं। कम का मतलब होता है आना, कम यानी आना। फिर है जी ओ, इसे पढ़ते हैं गो। क्या पढ़ते हैं? गो पढ़ते हैं। गो का मतलब होता है जाना। कम का मतलब आना और गो का मतलब जाना। फिर है बी यू वाई, इसे पढ़ते हैं हम बाय। क्या पढ़ते हैं? बाय पढ़ते हैं। बाय का मतलब होता है खरीदना, ठीक है, किसी चीज़ को खरीदने को बाय बोलते हैं english में। फिर है एस ई डबल एल, इसे हम पढ़ते हैं सेल। क्या पढ़ते हैं? सेल पढ़ते हैं। सेल का मतलब होता है बेचना, ठीक है। बाय का मतलब खरीदना और सेल का मतलब बेचना होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं एस पी ई ए के, इसे हम पढ़ते हैं स्पीक। क्या पढ़ते हैं? स्पीक पढ़ते हैं। स्पीक का मतलब होता है बोलना, बोलने को स्पीक बोलते हैं english में। फिर है L I S T E N, इसे हम पढ़ते हैं लिसन। क्या पढ़ते हैं? लिसन पढ़ते हैं, लिस्टन नहीं पढ़ते। यहाँ पर टी क्या है? साइलेंट रहता है, ठीक है। हम इसे पढ़ते हैं लिसन, ठीक है। लिसन का मतलब होता है सुनना, लिसन यानी सुनना। स्पीक का मतलब बोलना और लिसन का मतलब सुनना। फिर है S L double E P, इसे हम पढ़ते हैं स्लीप। क्या पढ़ते हैं? स्लीप। स्लीप का मतलब होता है सोना।
नेक्स्ट है एच आई टी, इसे हम पढ़ते हैं हिट। क्या पढ़ते हैं? हिट पढ़ते हैं। हिट का मतलब होता है मार या चोट पहुंचाना। कहते हैं ना उसने मुझे हिट किया, उसने मुझे मारा या मुझे चोट पहुंचाई, इस तरीके से। नेक्स्ट वर्ड है ई एन टी ई आर, इसे हम पढ़ते हैं एंटर। क्या पढ़ते हैं? एंटर पढ़ते हैं। एंटर का मतलब होता है प्रवेश करना, ठीक है। फिर है सी एल ओ एस ई, इसे हम पढ़ते हैं क्लोज। क्या पढ़ते हैं? क्लोज पढ़ते हैं। क्लोज का मतलब होता है बंद करना। फिर है ओ पी ई एन, इसे हम पढ़ते हैं ओपन। क्या पढ़ते हैं? ओपन पढ़ते हैं। ओपन का मतलब होता है खुला, ओपन यानी खुला। नेक्स्ट है डी आर ई ए एम, इसे हम पढ़ते हैं ड्रीम। क्या पढ़ते हैं? ड्रीम पढ़ते हैं। ड्रीम का मतलब होता है सपना। सपने को english में क्या बोलते हैं? ड्रीम बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं ए एस के, इसे हम पढ़ते हैं आस्क। क्या पढ़ते हैं? आस्क पढ़ते हैं। आस्क का मतलब होता है पूछना। आस्क का मतलब क्या होता है? पूछना होता है। नेक्स्ट है एस टी ए वाई, इसे हम पढ़ते हैं स्टे। क्या पढ़ते हैं? स्टे पढ़ते हैं। स्टे का मतलब होता है रहना या ठहरना, ठीक है। जैसे कहते हैं ना कि वहीं रहो, स्टे there, इस तरीके से। फिर है एस यू सी के, इसे हम पढ़ते हैं सक। क्या पढ़ते हैं? सक पढ़ते हैं। सक का मतलब होता है चूसना, ठीक है। फिर है एस एच ओ डब्ल्यू, इसे हम पढ़ते हैं शो। क्या पढ़ते हैं? शो। शो का मतलब होता है दिखाना। क्लियर है? नेक्स्ट वर्ड है एल ई ए वी ई, इसे हम पढ़ते हैं लीव। क्या पढ़ते हैं? लीव पढ़ते हैं। लीव का मतलब होता है छोड़ना या फिर छुट्टी, ठीक है। जैसे कहते हैं ना कि छोड़ो मुझे, लीव मी, तो यहाँ पर छोड़ना हो गया। उसी तरीके से अगर आपको कहना है कि मुझे लीव लेनी है, ऐसे कहते हैं ना मुझे लीव लेनी है कि मुझे छुट्टी लेनी है, तो उसके लिए भी लीव का इस्तेमाल होता है, ठीक है। फिर है डब्ल्यू ई ए आर, इसे हम पढ़ते हैं वियर। क्या पढ़ते हैं? वियर पढ़ते हैं। वियर का मतलब होता है पहनना, वियर यानी पहनना, ठीक है। फिर है बी आर आई एन जी, इसे हम पढ़ते हैं ब्रिंग। क्या पढ़ते हैं? ब्रिंग पढ़ते हैं। ब्रिंग का मतलब होता है लाना, ब्रिंग यानी लाना। फिर है पी ए वाई, इसे पढ़ते हैं पे। क्या पढ़ते हैं? पे पढ़ते हैं। पे का मतलब होता है वेतन, जो वेतन मिलता है ना उसे पे बोलते हैं, ठीक है। फिर है सी ए टी सी एच, इसे हम पढ़ते हैं कैच। क्या पढ़ते हैं? कैच पढ़ते हैं। कैच का मतलब होता है पकड़ना। नेक्स्ट वर्ड है टी यू आर एन, इसे हम पढ़ते हैं टर्न। क्या पढ़ते हैं? टर्न पढ़ते हैं। टर्न का मतलब होता है मोड़। टर्न यानी मोड़। जैसे गाड़ी चलाते समय बोलते हैं ना कि अब यहाँ टर्न करो, अब लेफ्ट टर्न करो, राइट टर्न करो, तो टर्न यानी मोड़, ठीक है। फिर है बी एल ओ डब्ल्यू, इसे हम पढ़ते हैं ब्लो। क्या पढ़ते हैं? ब्लो पढ़ते हैं। ब्लो का मतलब होता है फूंक मारना। ब्लो यानी फूंक मारना। फिर है डी आर वाई, इसे हम पढ़ते हैं ड्राई। क्या पढ़ते हैं? ड्राई। ड्राई का मतलब होता है सूखा। ड्राई यानी सूखा। तो ये थे हमारे आज के कुछ वर्ड्स। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना। और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करके जाना।